लेकिन मुझे बहुत खुशी हो रही है किसी कवी को जब बाद में बुलाए जाता है उनको सबसे बाद में बुलाए जाता है जाहिर सी बात है इसलिए बतागँ सब लोग अपने पतियों के नाम से जाने जाते हैं यहां तर चार-पास लोगोने कहा कि अच्छा आप स्रीनीटू नवगीत है कि अ मैंने कहा बिल्कुल मैं स्रीमान नीतु नवगीत हूँ सारी कभी लोग भी उसी रूप में मुझे जानते हैं प्रेड़ना जी भी देखी मुझकुरा रही है क्योंकि वो भी मेरा मूल नाम नहीं जानती है लेकिन यह चलता रहता है क्या किस येगा और जब से मैं स्रीमान नीतु नवगीत हुआ हूँ वो भी उसी भूमिका में आ गई है बाकी लोगों को उनके पती यह चोड़ कर गए है मुझे मेरी पत्नी ने यह चोड़ा है पूरा मुआयना किया और जब वो निश्चिन्त हो गएं कि आलोक राज सार भी आ रहे हैं तब मुझे छोड़ करके गई है कि यह जगह सुरक्षीर और सर मैं तो डर रहा था आपके सामने कविता सुनाने से पुलिस से मुझे बहुत डर लगता है मुझे और पवन भाई दोनों को बहुत डर लगता है पवन भाई को क्यों डर लगता है इसका कारण तो बहुत बताएंगे लेकिन मैं सिर्फ एक ही बात से डरता हूँ कवियों को जब गुसा आता है तो कविता लिखते हैं समीर भाई भी वही काम करने लगे हमारे पास शब्द होते हैं सर तो शब्दों से क्या करेंगे आप कविता लिखेंगे गुसा आएंगे तो लेकिन पूलिस वाले को गुसा आगया तो क्या होगा उनके पास तो शब्द होते नहीं कुछ और होता है प्रियोग होगा सर जिसके पास जो चीज है पत्रकार को गुसा आता है तो शब्दों का इस्तबाल करके आपके खिला पार्टिकल लिग देंगे लिकिन सिपाहीज जी को गुसा आ गया तो उनके पास डंडा होता है दे दना दन पवन भाई गवा है कि इनके पास काटून है तो दो चार काटून बना देते हैं यह क्रम चलता रहता है आज मुझे कहा यह कविता सुनाइए मेरा अभी ट्रांसफोर्मेशन का दौर चल रहा है तो रसा है ट्रांसफोर्मेशन मतलब होता है एक जमाने में समीर भाई हमारे बास वा करते थे हमसे बर्तन धुलबाते थे हमने कहा कारीगर भी बना दो भाई यह खाना बनाते थे हमसे बर्तन धुलबाते थे बोले कि नहीं कारीगर बनने के लिए पांच साल बर्तन धोना जरूरी है अच्छा शेफ होई होता है जो बर्तन धोए बाद में मैंने इनके शागिर्दी छोड़ दी दोस्पर नाम यह निकला कि अब लगातार बरतन ही धोय जा रहा हूं अच्छे गुरू को कभी छोड़ना नहीं चाहिए लेकिन 2020 में मैंने इनको छोड़ दिया अब तब से बरतन धोने का क्रम जा रही है दो हजार में एक कामार में ने किया मैंने पत्रकारिता छोड़ दी कलम मेरे शाथ हुआ करती थी कलम के साथ साथ कुछ कलम बालियां भी साथ साथ घूमती थी मुझे भी खुशी होती थी कि अरह देखो इंतने लोग को मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूं पत्रकारिता में वह दोर भी चला गया और जो बच गया और रलू का बड़ा सा इंजन था अब घर से निकलूं घर में आओं तो बरतंद होना है और घर से बाहर जाओं तो सीटी की आवास सुननी परती थी ने रेल को कई बार कहा कि सीटी इतना मत बजाय करो ड्राइबर को भी बोल वह लगा कि नहीं सर आप है तो जरूर बजाए और यह क्रम जो है से जीवन में चल रहा है और चुके मैंने कहा कि अभी ट्रांस्पोर्मेशन का दौर चल रहा है हासी कविता के दौर में मैं आना चाह रहा हूं और पहले मैं गंभीर कविता लिखता था और दुरभाग देखिए जो भी बड़ा आदमी ने बड़ा काम ज साथ लेकर चली गए है साजिशे सार लंबी है आपके खिलाव बहुत साजिस्क है भाई यही हाल यहां भी है बहुत कोशिश मैंने की कि मैं हास कभी के रूप में आपके सामने आऊं लगता है संभव नहीं है और इसलिए अब धुमील के साथ चालू करता हम जिन्होंने कहा जिन्होंने कहा था कि कविता क्या है क्या यह चरित्र चमकाने या व्यक्तित्व बनाने की कोई चीज है कविता क्या है क्या यह व्यक्तित्व बनाने चरित्र चमकाने की चीज है और फिर उसका जबाब भी उहीं देता है कि ना भाई ना कविता शब्दों में आदमी होने क कि तमीज या बात और दुमीज जीन एक और बात कहीं कि कविता क्या है कविता क्या है क्या यह कोई पहनावा है कविता क्या है क्या यह कोई पहनावा है कुर्ता पैजामा है और बरहिंस करीने से वह जवाब देते हैं कि ना भाई ना सवाल है कि कविता क्या है क्या यह कोई प बेगुनाहा आद्मी का हालफ नामा आहें और इसी से जूरे हुए कविता दिल्ली जाने वाली सड़कख अम्मा बीस सज्श G Pillda vatthv खेश G Pillda vatthva उनिम्म सझाने पॉलिस वाला रास्ता ना है तो राजनीदेव याला निकले हमारी शुब कामना है जहां रेड़ कार्पेट बीछ उसको आगे बढ़ाईए लोग सर देखिए दिल्ली वाले रास्ते पर राजनीती के रास्ते पर जाते हैं तो हम लोग एक फैदा है यह जो डर का महौल बना हुआ है सर के चलते पता नहीं कर दाया धाया धाया धा हमारे साथ यह आप लिवर्टी ले सकते हैं रेल का आदमी हूं क्या करूंगा आप दूपर ट्रेन थोड़े चाड़ा दूँगा जब तक आप पट्री पर नहीं आएंगे तब तक तो भाई तो यह सब मैं कह रहा था कि अम्मा बताती है यह सड़क दिल्ली को जाती है दिल्ली जो देश की राजधानी है सामान गयान की बात आप सोको मालू ही होगा पवन भाई को छोड़ कर करके उनको मैं लिवटी देता हूं उनका जी की थोड़ा से कमजूर है आज से हैं बहुत करेंगे क्या पवन भाई आप यह बात 1997 में भी बोले थे कि हमको पटना सागा जने नहीं आप आते रहतों कि भारत का दानी दिल्ली है दिल्ली है तो उनके लिए माफी है बाकी सब आप लोग जान लेजे कि अम्मा बताती है यह सड़क दिल्ली को जाती है दिल्ली जो देश का दिल है दिल्ली जहां देश की संसद है जिसके लिए होता है चुनाओ साल में एक बार दिल्ली जहां देश की संसद है जिसके लिए होता है चुनाओ साल में एक बार अपने गाओं के स्कूल में अब मां बच्चे को बता रही है कि साल में एक बार जहां होता है पांच साल में एक बार जिसके लिए होता है चुनाओ अपने गाओं के स्कूल में बच्चा धीर से पुछता है मा दिल्ली जाने वाले इस सड़क में हम कहा है दिल्ली जाने वाले इस सड़क पर हम कहा है हमारे गाउं का स्कूल कहा है हमारा गाउं कहा है दिल्ली जाने वाले इस सड़क पर हम कहा है हमारा गाउं कहा है हमारे गाउं का स्कूल कहां है अम्मा खामोश रह जाती है दिल्ली जाने वाली सरकपर परी किस बोरी की किस फाइल में विद्दबे परे हैं बता नहीं पाती है अम्मा खामोश रह जाती है अम्मा खामोश रह जाती है बहुत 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 बहुत